यशोदा जी दोपहर के खाने के बाद हॉल में बैठ गई और थोड़ी देर के लिए उन्होंने टीवी देखकर मन बहलाने की कोशिश की। तभी उनकी बहू वहाँ पर आ गई और टीवी का रिमोट छीनते हुए बोली, मम्मी जी, जब देखो तब टीवी देखती रहती हैं आप, आपको कोई काम धाम नहीं है क्या? पता है बिजली का बिल पिछली बार कितना ज़्यादा आ गया था? यशोदा जी हैरान रह गई और कहने लगी, बहू, मैं कब टीवी देखती हूँ? कितने दिनों के बाद अभी तो मुझे थोड़ी सी फुर्सत मिली है तो मैंने सोचा कि कुछ न्यूज़ वगैरह देख लेती हूँ। इतने दिनों से मैंने न्यूज़ नहीं देखा है। उनकी बहू मुंह बनाते हुए कहने लगी, आप न्यूज़ देखकर क्या कर लेंगी? क्या समाज में कोई बहुत बड़ा बदलाव लाना चाहती हैं आप जो न्यूज़ देख रही हैं? चुपचाप जाकर अपना काम करिए। बाथरूम में मेरे बहुत सारे कपड़े गंदे पड़े हुए हैं, वो आप कब धोकर डालेंगी? यशोदा जी कहने लगी, बहू, मुझे बुखार जैसा लग रहा है तो मुझसे इतने सारे काम नहीं होंगे। तो वो कहने लगी, बुखार जैसा लग रहा है तो दवाई खाकर काम करिए, लेकिन काम तो आपको ही करना पड़ेगा ना, या आप चाहती हैं कि अब मैं इस हालत में काम करूं? उसकी सास बुझे मन से उठ खड़ी हुई और बाथरूम में जाकर कपड़े धोने लगी। शाम हो गई और खाना बनाने का समय हो रहा था। यशोदा जी हॉल में आई तो उनकी बहू बैठकर टीवी देख रही थी और पास में ही बेटा बैठकर मोबाइल चला रहा था। उन्होंने धीरे से कहा, बहू मेरी तबीयत खराब है, मुझे बुखार हो गया है, तो आज मुझे ज़्यादा काम करने का मन नहीं कर रहा है। तुम मेरे साथ रसोई में चलो ना, थोड़ी सब्जियां काट दो तो मैं जल्दी से सब्जी छौंक देती हूँ, फिर रोटियां सेक दूंगी। तो उनकी बहू कहने लगी, मम्मी जी आपको पता नहीं है कि डॉक्टर ने मुझे आराम करने के लिए कहा है। यशोदा जी कहने लगी, बहू तुम्हारी डिलीवरी को चार महीने हो चुके हैं, अब तो थोड़ा बहुत काम करना शुरू कर दो। इतने दिनों से अकेले सब कुछ संभालते संभालते मैं भी थकने लगी हूँ, मैं भी इंसान हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है तो मैं इतना सारा काम कैसे करूँगी? सुबह से बुखार होने के बावजूद मैंने सारा काम निपटाया ही है, अब रात को तो कम से कम मेरी थोड़ी मदद कर दो। इस बात पर उनका बेटा पंकज चिल्लाते हुए उठ खड़ा हुआ और तुरंत ही टीवी बंद करके चिल्लाते हुए कहने लगा, माँ मेरी पत्नी सब्जी नहीं काटेगी, इसलिए बुखार में भी सारा काम आपको ही करना होगा। आपको पता है ना कि डॉक्टर ने इसे भारी वजन उठाने से मना किया है, अभी अभी तो इसकी डिलीवरी हुई है और आप अभी से इसके पीछे हाथ धोकर काम करवाने के लिए पड़ गई हो। कैसी औरत हो आप, कुछ दिनों तक अपनी बहू का ध्यान नहीं रख सकती हो क्या? यशोदा जी हैरान रह गई कि सब्जी कौन सी भारी है। जब उन्होंने देखा कि कोई भी उनकी मदद करने वाला नहीं है तो वह भी गुस्से में उठकर रसोई में गई और उन्होंने खिचड़ी बनाकर रख दी और खिचड़ी खाकर खुद दवाई खाकर लेटने के लिए चली गई। थोड़ी देर के बाद उनका बेटा दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया और चिल्लाते हुए कहने लगा, माँ खाना बन गया तो तुमने खाना परोस कर क्यों नहीं दिया? यशोदा जी चुपचाप सोने का नाटक करके पड़ी रही। तब उनका बेटा बहुत नाराज हो गया और रसोई में जाकर खुद ही अपने लिए और अपनी पत्नी के लिए खिचड़ी निकाल कर ले गया। खिचड़ी देखते ही उसकी पत्नी नाक मुंह बनाते हुए कहने लगी कि यह क्या बनाया है मम्मी जी ने, मैं तो यह खाना बिल्कुल भी नहीं खा सकती। अब पंकज परेशान हो गया और कहने लगा, तो मैं एक काम करता हूँ, बाहर से कुछ ऑर्डर कर देता हूँ, वही खा लेना तुम। पंकज अपनी पत्नी के इतने नखरे उठा रहा था और माँ के बीमार पड़ने पर भी उनका ध्यान रखने की कोशिश भी नहीं कर रहा था। इस बात से यशोदा जी का मन बहुत आहत हो गया था। दो चार दिनों में उनकी तबीयत थोड़ी ठीक हो गई तो यशोदा जी ने अपने बेटे और बहू को अपने पास बुलाया और कहने लगी, सुनो, मुझे तुम लोगों से बहुत ज़रूरी बात करनी है। बेटे और बहू ने उनकी बात को नज़रअंदाज करते हुए कहा कि हम लोगों को बहुत सारे काम हैं, आपकी बात अपने पास ही रखिए, हमें आपके साथ बैठकर गप्पे लड़ाने की फुर्सत नहीं है। यशोदा जी थोड़ी कड़क आवाज़ में बोली, मैं तुमसे गप्पे लड़ाने के लिए नहीं बैठी हूँ, तुम लोगों के पास फुर्सत नहीं है तो मुझे भी तुम लोगों से बात करने की इच्छा नहीं है। तुम लोग जितनी जल्दी हो सके अपनी रसोई अलग कर लो, क्योंकि अब मैं तुम्हारे लिए ज़्यादा काम नहीं कर पाऊंगी। मैं अकेली रहूँगी तो थोड़ा बहुत जो भी मन करेगा बना खा लिया करूँगी और बाकी समय आराम करूँगी। अब दिन भर मुझे तुम लोगों की नौकरी नहीं करनी है बेटा। और हाँ, मुझे पेंशन तो मिलती ही है, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि एक कमरा किराए पर दे देती हूँ तो उससे भी मेरी थोड़ी आमदनी हो जाया करेगी। तो तुम लोग एक कमरे में ही अपना सामान रख लो और एक कमरा खाली कर दो। यह सुनकर पंकज बौखला गया और कहने लगा, यह तुम क्या बोल रही हो माँ, हम एक कमरे में कैसे एडजस्ट हो सकते हैं भला? बीच बीच में मेरी बीवी के मायके वाले भी आते रहते हैं, तो एक कमरा तो चाहिए ही। कुछ दिनों के बाद मेरा बच्चा भी इस दुनिया में आ जाएगा तो हमें तो दो कमरों की ज़रूरत पड़ेगी ही ना। तब यशोदा जी कहने लगी कि अगर मैं दोनों कमरे में किराएदार रखती तो मुझे कम से कम बीस हज़ार रुपये महीने के मिल ही जाते, तो मेरा तो इतना ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ऊपर से मुझे तुम लोगों ने नौकरानी बनाकर रखा हुआ है। बहू घर के कामों में बिल्कुल भी मदद नहीं करती है। मैं मानती हूँ कि अभी डॉक्टर ने इसे वजन उठाने के लिए मना किया है, तो क्या यह हल्के फुल्के काम भी नहीं कर सकती है? लेकिन यह तो एकदम आराम से बैठी रहती है। अगर इतना ही इसे डॉक्टर ने आराम करने के लिए कहा है तो फिर यह पार्टी करने कैसे चली जाती है, शॉपिंग करने कैसे चली जाती है? शॉपिंग बैग उठाना इसे भारी नहीं लगता है? और एक छोटी सी सब्जी काटने के लिए इसे दे देती हूँ तो इसे भारी लगने लगता है। अब तो बेटे बहू की बोलती बंद हो गई थी। बहुत दिनों से यशोदा जी खुद को उपेक्षित महसूस कर रही थी और आज उनके सब्र का बांध भी टूट चुका था। उनका बेटा खामोश हो गया और उसकी पलकें झुक गई। तब बहू ने बात को संभालते हुए कहा, माँ जी मैं समझ सकती हूँ कि आपको इस बात से गुस्सा आ रहा होगा, लेकिन मैं सच कहती हूँ कि मुझे चलने फिरने में और काम करने में बहुत दिक्कत हो रही है, इसीलिए मैं काम नहीं कर पा रही हूँ। बस एक बार और मैं डॉक्टर से दिखा कर आती हूँ और दवाई बदलवा लेती हूँ, उसके बाद मैं ठीक हो जाऊँगी तो पहले की तरह घर के सारे काम मैं संभाल लूँगी। यशोदा जी बोल पड़ी कि पहले भी तुम कौन सा काम खुद से करती थी, सारा काम तो मुझे ही करना पड़ता था, क्योंकि तुम इतना धीरे धीरे काम करती थी कि नाश्ता बनते बनते ही दोपहर हो जाता था। तब मजबूरन मुझे भी घर के कामों में लगना पड़ता था। उस वक्त मैं सोचती थी कि तुम अभी शुरुआत में घर गृहस्थी संभाल रही हो, धीरे धीरे सब सीख जाओगी, लेकिन माँ बनने के बाद तो तुम और भी ज़्यादा कामचोर हो गई हो।
मुझे भी इस बात से कोई दिक्कत नहीं है कि डिलीवरी के बाद तुम आराम करो, क्योंकि माँ बनने के बाद शरीर में बहुत सारे बदलाव आते हैं और औरत को ऐसे समय में आराम मिलना ही चाहिए। लेकिन अब तो तुम्हारी डिलीवरी को चार महीने हो चुके हैं, फिर भी तुम वज़न नहीं उठाने का बहाना बनाकर एक गिलास पानी तक भी खुद के हाथों से नहीं उठाती हो। क्या यह गलत नहीं है? अब उनकी बहू भी बिल्कुल खामोश हो गई थी। यशोदा जी कहने लगी कि भविष्य का तो मुझे नहीं पता, लेकिन फ़िलहाल मुझे रसोई अलग करनी है, क्योंकि मुझे भी आराम चाहिए और अब तुम भी अपने पति और बच्चे का ध्यान खुद से रखना सीख लो, क्योंकि मैं हमेशा तुम्हारी गृहस्थी थोड़ी ना संभालूँगी और अगर तुम लोग कमरा खाली नहीं कर सकते हो तो कम से कम दस हज़ार रुपये मुझे अलग से दे दिया करो, ताकि मैं भी अपने ऊपर थोड़ा खर्च कर सकूँ। पता नहीं ज़िंदगी में कितने दिन बचे हैं तो बुढ़ापे में मैं अपने भी थोड़े शौक पूरे करना चाहती हूँ। इतना कहकर वो अपने कमरे में चली गई। अब पंकज घबरा गया था कि कहीं बात आगे बढ़ी तो माँ उसे घर से ही ना निकाल दे या फिर घर उठाकर किसी को दान में ना दे दे। इसलिए वह खामोशी से माँ की बातें सुनने के लिए बाध्य हो गया था। जल्दी ही रसोई अलग हो गई थी और अब पंकज की पत्नी को अकेले ही घर का सारा काम संभालने के साथ साथ अपने बच्चे को भी देखना पड़ता था। पंकज को भी अब घर के कामों में पत्नी की मदद करनी पड़ रही थी। इधर यशोदा जी अपना काम जल्दी से निपटा लेती थी और बाकी का समय वह अपनी मनपसंद किताबें पढ़ने में व्यतीत किया करती थी। उन्हें घूमने फिरने का शौक था, इसलिए वह अपनी सहेलियों के साथ प्रोग्राम बनाकर धार्मिक स्थलों पर घूमने के लिए भी जाने लगी थी, जिससे कि न केवल वह अपना शौक पूरा कर रही थी, बल्कि अपने समय को सार्थक कार्यों में लगा रही थी। अब उन्हें यह महसूस नहीं होता था कि वह बेटे बहू की नौकरानी है। सास से अलग रहकर सारी गृहस्थी अकेले संभालते हुए अब उनकी बहू की अकड़ भी ढीली हो चुकी थी और उसे अफसोस होता था। वह सोचती थी कि काश समय रहते मैंने सास की कद्र की होती, घर के कामों में उनकी थोड़ी बहुत मदद भी कर दी होती तो आज मुझे यह दिन ना देखना पड़ता। लेकिन अब पछताने से कोई फ़ायदा नहीं था, क्योंकि उसकी सास ने कठोर फैसला लेकर जीना सीख लिया था। दोस्तों, घर में एक दूसरे की मदद करना अलग बात होती है और सारा काम एक ही इंसान से करवाना अलग बात होती है। आपको क्या लगता है, यशोदा जी ने अपने लिए आवाज़ उठाकर सही किया था या फिर उन्हें ऐसे ही ज़िंदगी भर बेटे बहू का सारा काम अकेले संभालते रहना चाहिए था? आप अपने विचार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।